ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਨਮਸਤੇ, ਆਦਾਬ। ਕਿਵੇਂ ਉਮੀਦ ਕਰਦੇ ਸਾਰੇ ਠੀਕ ਹੋਵੋਗੇ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਿੱਚ ਹੋਵੋਗੇ। ਦੋਸਤੋ, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ Europe 'ਚ ਚਲਾਨ ਕਿਵੇਂ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਚਲਾਨ ਕੱਟੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਚਲਾਨ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪੇ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Europe में किस तरीके के चालान होते हैं, कैसे होते हैं, ठीक है ना, और उनको कैसे पे किया जाता है। देखो दोस्तों, ये मैं अपने जो मेरा डेढ़ दो साल का एक्सपीरियंस है उस एक्सपीरियंस के हिसाब से बता रहा हूँ, और हमारी कंपनी में जो लोग हैं या मेरे साथ Europe में जो लोग मेरे ग्रुप में जुड़े हुए हैं उनके एक्सपीरियंस से, उनसे बातचीत करके उनके आधार पे ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, ठीक है ना। मैं कहीं से ऐसे नहीं बना रहा हूँ, ये एक्सपीरियंस है जिन लोगों का, मेरा और कुछ लोगों का एक्सपीरियंस पे वीडियो बना रहा हूँ। तो अब मुद्दे पे आते हैं भाई। अगर हम बात करें Europe में, Europe में चालान आते हैं भाई, और अगर हम यहाँ के हिसाब से देखें, अब चल अब बात ये आती है कि चालान भारी भारी आते हैं, छोटे आते हैं। अब जैसे इंडिया में भी चालान महंगे हो गए। अगर हम गल्फ की बात करें, सऊदी अरब की बात करें, सऊदी अरब में जैसे 1500 रियाल का चालान है, 3000 रियाल का है, फिर 6000 का है, फिर वो 9000 का भी हो सकता है। बहुत मोटे मोटे चालान है। लेकिन अगर यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पे फिलहाल जो नॉर्मल चालान है इतने बड़े नहीं है। जैसे यहाँ पर सबसे ज़्यादा चालान क्या आता है और कितने का आता है, मैं उसकी बात करता हूँ दोस्तों। यहाँ पर कोई ऐसा चालान नहीं है कि आप कहीं नो एंट्री में घुस गए हो, कुछ कर गए हो, क्योंकि जहाँ पर truck की नो एंट्री, एक तो रास्ते इतने पतले हैं वहाँ truck जाएगा ही नहीं, दूसरा पहले वो साइन बोर्ड लगा के रखते हैं, अगर गलती से आप चले भी गए तो आपका चालान नहीं आएगा, ठीक है। अब जर्मनी में खासकर कई जगह पर अब कैमरे लगा दिए गए हैं, स्पीड के लिए तो कैमरे हैं ही हैं, लेकिन अब नो एंट्री, अब जैसे जहां पे कार तो जा रही है लेकिन truck नहीं जा सकता, उसका बोर्ड भी लगा है, अगर फिर भी कोई बंदा चला जाता है तो अब कई जगह पर जर्मनी ने कैमरे लगा दिए हैं, उससे फ्लैश बजती है, ठीक है ना। अगर कोई बड़ी गाड़ी जाती है उधर लगा होता है 3.5 टन से ज़्यादा गाड़ी नहीं जा सकती, या फिर truck का साइन होता है कि यार ये ये नहीं जा सकता, बैन है। तो उसके थ्रू जो चालान आता है 50 यूरो, 60 यूरो, 40 यूरो, इस तरीके का चालान आता है, इससे ज़्यादा नहीं आता, ठीक है ना। अगर 60 यूरो कितने का बनता है उसको आप 90 रुपये से गुना कर दीजिए। यहाँ के हिसाब से चालान कम है। अगर आप इंडिया के हिसाब से देखोगे तो 5000, 10,000, 8,000, 7,000, 6,000 इस तरीके का इंडिया का चालान यहाँ पर आता है। तो यहाँ पे आपकी सैलरी भी फिर वैसे ही होती है। तो अब हम बात करते हैं सबसे ज़्यादा चालान कौन सा आता है भाई। सबसे ज़्यादा चालान आता है स्पीड का।
अभी देखो, जैसे मान लिया हम हाईवे पे चल रहे हैं, उसकी स्पीड है 120 मैक्सिमम, वो कार की स्पीड है। उस कंडीशन में क्या होता है कि जो truck की स्पीड होती है वो 90 की होती है। हमारा जो ये truck होता है इसकी जो पासिंग होती है वो 90 होती है। अगर आप अपने truck को भगाएंगे तो हमारी कंपनी क्या करती है, या तो उसे 90 पे लॉक करके रखती है या 85 पे लॉक करके रखती है। मैक्सिमम कंपनी में ऐसा होता है, आप जितना मर्जी एक्सीलेटर दो 90 से ऊपर नहीं जाएगी। हाँ, अगर डाउन आती है और आपने माल लोड किया है तो 90 प्लस भी जाएगी वो, क्योंकि वो रोलिंग करती है, आपको पता ही होगा। तो जहाँ पर 120, 100, 130 मैक्सिमम स्पीड है, वो कारों की स्पीड है, हमारी स्पीड उधर 90 रहेगी। अब एक जगह पे ऐसे मान लीजिए आप किसी नेशनल रोड पे जा रहे हैं, उधर मैक्सिमम स्पीड 90 है लेकिन truck की स्पीड उधर 80 है। आप 85 पे जा रहे हो कोई बात नहीं, लेकिन अगर कैमरा आता है, क्योंकि जो हमारी ये जीपीएस होता है ये हमको बताता है कहाँ कहाँ पे क्या क्या कैमरा आता है। ये टी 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 इंडिकेटर करना शुरू कर देता है 500 मीटर 700 मीटर पहले। तो आप देख रहे हो कि भाई यहाँ सामने कैमरा आ रहा है, मैं 85 पे जा रहा हूँ और मैं नेशनल रोड पे हूँ, इधर मैक्सिमम स्पीड 90 है, 90 कारों की है, हमारी वहाँ 80 है, ठीक है ना। जब आप यहाँ पे आओगे, कोर्स वगैरह करोगे, अपने मेंटर के साथ जाओगे तो आपको पता लग जाएगा। तो आपने कैमरे के सामने 80 पे जाना है, उसके बाद आप 85 पे जाते हो तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं नए लोगों को ये सजेस्ट करूंगा जहाँ पे जितनी स्पीड बताई गई है truck की उतनी चलें, क्योंकि कहीं कहीं पे बार बार बोर्ड आएगा कि भाई 90 रैपल और 3.5 टन से ज़्यादा वालों के लिए 80, ठीक है ना। ये आपको बोर्ड देखने को मिलेगा, तो आपने वहाँ पे 80 पे चलानी है। 80 से ऊपर चलाते हो तो भाई कैमरा जो है आपको फाइन देगा। वो फाइन कितने का होता है भाई? वो फाइन 40 यूरो से लेके 70, 80, 90 यूरो तक हो सकता है, लेकिन मैक्सिमम लोगों का 40 और 60 यूरो का चालान आता है। ज़्यादातर जो चालान होते हैं फ्रांस में होते हैं, ठीक है ना। फ्रांस वालों ने बहुत जगह पे कैमरे लगाए हैं और हमको फ्रांस में नेशनल रोड दी जाती है। और बहुत सारी ऐसी कंपनी है जो अपने truck driver को कहती है आप नेशनल रोड में से जाओ, यानी कि एक तो हाईवे होता है इंटरनेशनल, एक कंट्री से दूसरी कंट्री बड़ा रोड, अब उस पर फ्रांस में क्या है टैक्स ज़्यादा है, तो एक नेशनल रोड होती है जिसमें सिंगल रोड होती है, एक जाने की एक आने की, ठीक है ना, आप उससे भी जा सकते हो। तो टैक्स से बचने के लिए वो दिए जाते हैं। उस पर जो मैक्सिमम स्पीड है वो 80 की है truck की, तो उस पर जगह जगह कैमरे हैं, लेकिन नॉर्मल स्पीड 90 है। अब कोई 85 पे जा रहा है, कोई 83 पे जा रहा है, कोई 88 पे जा रहा है, अगर वो कैमरे के सामने से भी 80 प्लस में जाएगा, 81, 82, 83 में, तो फ्लैश बजेगी भाई। तो इस तरीके के चालान आते हैं। लेकिन ये मैंने आपको नेशनल रोड का बताया, लेकिन ज़्यादातर लोगों के क्या चालान आते हैं, जैसे हम किसी शहर पे चले गए, ज़्यादातर कैमरे कहाँ होते हैं, ठीक है ना। आपकी जीपीएस जो नेविगेशन है वो बताएगी कि अब 50 का कैमरा आ रहा है आगे, अब 80 का कैमरा आ रहा है, ये कैमरा आ रहा है, वो बताती है। आप गूगल में भी खोल के चलोगे, गूगल मैप में वो भी बताएगा कैमरा आ रहा है, ठीक है ना। तो ज़्यादातर चालान क्या, क्या आते हैं, स्पीड के ही आते हैं, लेकिन वो कहाँ के आते हैं, जैसे कहीं पे 60 की स्पीड है और जहाँ पे 60 की स्पीड है वहाँ कार की भी 60 की रहेगी, आपकी भी 60 रहेगी। जहाँ पे 70 की स्पीड है आपकी भी 70, कार की भी 70। जहाँ पे 50 की स्पीड है आपकी भी 50, कार की भी 50। कई जगह शहर में भीड़ भाड़ वाला इलाका होता है तो वहाँ पे 30 की स्पीड कर देते हैं वो। जैसे हम नेशनल रोड से जा रहे हैं, वो शहरों से और गाँव में से होके गुजरता है, तो उसमें क्या होता है, कई बार 30 की स्पीड होती है जहाँ पे पेडिस्टेरियन यानी सड़क पार करने वाले लोग ज़्यादा होते हैं, तो हम 30 की स्पीड पे चलते हैं। उस पर क्या होता है कि उस जगह पे प्रायोरिटी होती है सड़क पार करने वाले की, तो हम 30 पे जा रहे हैं, हमने देखा कोई यार सड़क किनारे पार, हमें रुकना पड़ेगा उसको देने के लिए। तो जब आप यहाँ पे आओगे तो आपको सारी ये चीज़ें बताई जाएंगी। तो उस जगह पे हमने 30 पे, हमारी भी 30 की स्पीड है और कार वाले की भी 30 की स्पीड है। अब ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, गांव में 50 की स्पीड है, कैमरा लगा हुआ है, 50 की कोई डाउन है अप है, तो वो 50 से प्लस जाएगा तो वही चालान आएगा। जहाँ पे 60 की स्पीड है 60 पे चलो, कैमरे का साइन आया, कैमरे के सामने 60 से नीचे चलो। अगर 60 की स्पीड है तो 59, 58 पे चलो, 60 पे भी चलोगे कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके से मैक्सिमम मेरी जितने भी लोगों से बात हुई है सबका जो है चालान आता है स्पीड का ही। अभी फ्रांस का जो चालान आता है कई लोगों के घर में चला गया, वो 3-4 पेज का चालान, क्योंकि होता क्या है कि जब किसी गाड़ी का चालान आता है वो नंबर प्लेट पे आता है, फिर वो चालान कंपनी के पास जाता है, वो अथॉरिटी पूछती है कि आपकी कंपनी की इतने नंबर की गाड़ी इतने बजे इसका चालान हुआ है, कौन ड्राइवर चला रहा था, क्योंकि ड्राइवर की इन्फॉर्मेशन तो नहीं है उनके पास। तो उनको कंपनी बताती है कि भैया अच्छा ये छः बजे है, छः बजे किसका टैको कार्ड कार्ड लगा हुआ था। अभी टैको का यूज़ मैं आपको बता रहा हूँ किस किस चीज़ में होता है। तो कंपनी चेक करती है कि गाड़ी के टैको में किसका टैको कौन चला रहा था। मान लीजिए दो ड्राइवर हैं, एक उधर बैठा है एक मैं चला रहा। अगर मैं चला रहा था तो कंपनी को पता लग जाएगा कि यार ये गुरजीत चला रहा था उस टाइम पे, तो वो बताएगी भैया ये गुरजीत का चालान है। अब फ्रांस के जो चालान है ना वो घर जाते हैं भाई, बहुत सारे लोगों के चालान गए हैं, किसी का 40 यूरो का गया है, किसी का 45 यूरो का गया है, किसका स्पीड का, यानी उधर 60 की स्पीड थी किसी की तो वो 63 पे जा रहा है, 65 या 68 या 70 पे जा रहा है। तो 45-45 यूरो के बहुत लोगों के चालान गए हैं। और जर्मनी के 60 यूरो का चालान आता है स्पीड का। जर्मनी का मेरा भी चालान आया था 60 यूरो का स्पीड का, और बस स्पीड के ही चालान आते हैं। अब उसके अलावा और क्या चालान हो सकते हैं भाई, देखो टैको के बहुत सारे चालान होते हैं। मान लीजिए आपकी 13 घंटे की शिफ्ट है, आपने शिफ्ट क्रॉस कर दी, आपको पार्किंग नहीं मिली, कुछ नहीं मिली, वो पुलिस वाले के ऊपर डिपेंड है। उसका एक रास्ता है कि आप यहाँ से प्रिंट आउट निकालो टैको से, उसके पीछे लग दो भाई पार्किंग नहीं मिली इसलिए मेरी शिफ्ट ओवर होगी 5-10 मिनट, पुलिस वाला चालान नहीं देगा। लेकिन अगर आपकी ड्राइविंग क्रॉस हो जाती है तो भाई उसका चालान है।
ठीक है ना। आपने 45 का रेस्ट नहीं लिया, चौबीस पैंतालीस का था आपने 24 करके चले गए, वो टैको अलग है, वो टैको के चालान है, वो अलग है ये, लेकिन मैं नॉर्मल बता रहा हूँ आपको। टैको का तो आपको पूरा कोड 95 में आपका मेंटर सब बताएगा। जो रूल यहाँ पे बना है, 9 घंटे का रेस्ट लेना है, फिर तुम 9 घंटे गाड़ी चला सकते हो, ये वो कंप्लीट करना है। अगर उसको क्रॉस करोगे तो उसका भी चालान आ सकता है अगर पुलिस वाले चेक करेंगे, ठीक है, वो अलग बात है टैको वाली। मैं ड्राइविंग की बात कर रहा हूँ। स्पीड का चालान आता है, नो एंट्री तो हर जगह नहीं है, बहुत कम है, लेकिन जर्मनी में आप ख्याल रखना, जर्मनी में उन्होंने कैमरे लगा दिए हैं तो उसका भी चालान आता है। 30 यूरो भी आ सकता है, 40 यूरो भी, अगर आप नो एंट्री पे गए हो, यानी जिधर truck नहीं जा सकता, ठीक है ना। ये इस तरीके का चालान आता है। और कई बार अगर आप गलत जगह पार्क कर देते हो उसका भी चालान आता है। या पेड पार्किंग में खड़े हो, आपने पार्किंग नहीं करी है तो टिकट आपके बैरियर के सामने लगा देंगे, ये बैरियर कह रहा हूँ, वाइपर के सामने लगा जाते हैं ड्राइवर साइड में। और आपने कहीं मान लीजिए गलत पार्किंग करी है, आपको पुलिस वाले ने या तो हटाएंगे, खटखट करेंगे और कहेंगे भाई यहाँ से गाड़ी हटाओ। अगर उनको वहाँ से हटवानी होगी वाकई, वहाँ वहाँ पर कोई उनको काम हो या कुछ हो, तो वो क्या करते हैं कि आप अपना प्रिंट आउट निकालो फटाफट और उनसे स्टेप लगवा लो पुलिस की, और वो लिख देते हैं फोर्सफुली कि आपको फोर्सफुली यहाँ से हटाया गया है। एक तो वो है, उसमें फिर आप अपना ब्रेक तोड़ सकते हो। कई बार आप सो रहे हो, आपने नो पार्किंग या ऐसी जगह पे गाड़ी लगा दी, पुलिस वाला क्या करेगा, चालान काटेगा और आपके वाइपर के आगे लगा जाएगा। अगर आपने पेड पार्किंग या कोई ऐसी पार्किंग है जहाँ पे पैसे देने पड़ते हैं, आपने नहीं दिए तो पार्किंग वाला आएगा और वहाँ पे लगा देगा। तो इस तरीके से चालान होते हैं भाई। ये कुछ 2-3 मेन चालान थे, एक स्पीड का, एक नो एंट्री का। नो एंट्री तो वैसे बहुत कम जगह होती है, लेकिन जर्मनी में ध्यान रखना। और कई बार हम गलत पार्किंग लगा देते हैं, तो इस तरीके के ये कॉमन चालान है। इन, और ये नहीं कि ये आते ही आते हैं, लोगों को 2-2 साल भी हो गए काम करते नहीं आए। मेरा अभी तक एक चालान आया जर्मनी का, ठीक है ना, वो अपने ऊपर डिपेंड होता है, वो अपनी गलती से ही आता है। तो इतने बड़े चालान नहीं है, 40 यूरो, 50 यूरो, 60 यूरो इस तरीके का चालान आता है। और बाकी कुछ कंपनी पैसे काटती है, आप गाड़ी गंदी जमा करते हो, आप गाड़ी चलाई आपने 2-3 महीने कंपनी में जमा करी गंदी है, तो कंपनी वो कंपनी के वो कंपनी के डिपेंड करता है, कई कंपनी काटती है, कहीं नहीं भी काटती है। बाकी ये 2-3 तरह के भाई चालान होते हैं, ठीक है ना। मैंने आपको अमाउंट भी बता दिया है। और अगर मान लीजिए आपका कोई चालान आया 45 यूरो का, आपने 3 महीने तक वो जमा नहीं करा, तो उसका एक क्राइटेरिया होता है, 45 से वो 60 हो जाएगा, 60 से 90, 90 100, वो आपको करना पड़ेगा। अब जो अब मैं एक चीज़ बतानी भूल गया, जो ये फ्रांस का चालान घर जाता है ना 3 पन्ने का, उसमें क्यूआर कोड होता है। उस क्यूआर कोड को आप स्कैन करोगे ना, आप डायरेक्ट उनके पोर्टल पे पहुंच जाओगे जहां से आपने पेमेंट करनी है। तो आप अपने कार्ड से पेमेंट कर सकते हो। आपके पास चालान हुआ, घर पहुंच गया, आपने फटाफट कर दिया। अगर आप 2-3 महीने तक नहीं करोगे बढ़ जाएगा। अब जो जर्मनी का चालान है वो कंपनी में जाता है, कंपनी सैलरी से काटती है, वो आपको इन्फॉर्म कर देगी भाई तुम्हारा 50 यूरो का, 60 यूरो का स्पीड का चालान आया, इतनी तारीख का आया।
और एक अपने डिपार्टमेंट का नंबर देती है, आप उससे कॉल करके पूछोगे हाँ जी चालान आया, हाँ जी क्या है कैसे जो भी है, ठीक है ना। और बाकी तो अभी तक मैंने कहीं सुना नहीं किसी का कहीं चालान आया है। हाँ, कई बार क्या होता है कि जैसे हम किसी कंट्री में जैसे जैसे पोलैंड हो गया, जर्मनी हो गया या ऑस्ट्रिया हो गया, तो जब हम किसी कंट्री में जाते हैं ना तो जगह जगह पे पुलिस ने ना चेकिंग लगाई भी होती है। तो नेक्स्ट जो ऊपर साइन बोर्ड आते हैं उस पर लगाया होता है कि भाई truck को इधर से जाना है। तो कई नए लोग क्या होते हैं उन्हें पता नहीं लगता कि हमने इस जगह के अंदर से होके जाना है। एक पार्किंग टाइप की जगह होती है उसके अंदर से होके जाना पड़ता है, या उन्होंने प्रॉपर अपनी एक जगह बनाई हुई होती है, तो हमें उसके अंदर से जाना होता है, तो वो सीधे निकल जाते हैं। अगर सीधे आप निकल गए, उधर से नहीं होके गए, अगर वो आपके पीछे आए ठीक है, अगर पीछे नहीं आए तो कोई चालान नहीं आएगा। पीछे आके वो आपको रोकते हैं, जैसे अगर आप ऑस्ट्रिया में नहीं रुकते हो पुलिस चेकिंग के लिए तो वो 220 यूरो का चालान देते हैं, ठीक है ना। तो ऐसी बहुत जगह पर पोलैंड में भी है, जर्मनी में भी है, और ऑस्ट्रिया में तो परमानेंट करा हुआ है उन्होंने घुसते हुए। जब आप जर्मनी की तरफ से घुसोगे 20 किलोमीटर पे वो अंदर से होके जाना पड़ता है, तो लाइट जलती है। तीन सड़कें हैं, एक बाहर जाने की, एक चेकिंग की और एक पार्किंग की, वहाँ पे खोल खाल के देखते होंगे। तो जब आपकी गाड़ी जाती है तो उन्होंने ना सड़क के ऊपर वो लगाए हुए होते हैं मिजान, अगर अरबी में हम बात करें वेट, उनको पता लग जाता है आपके किस एक्सल पे कितना वेट है, क्योंकि हम यहाँ एक्सल वेट के हिसाब से चलते हैं कि मैक्सिमम वेट इतना होना चाहिए, पीछे ट्रेलर में इतना होना चाहिए। उसके ऊपर भी मैं वीडियो बना दूंगा। तो वो वेट चेक कर लेते हैं, उनको दिखता है कि हाँ ठीक है, और एक्सरा भी मुझे लगता है वो करते होंगे, उनको पता लगता होगा कि इन्होंने क्या लोड किया है। अभी जिसको जैसे ही हम अंदर घुसते हैं वेट होता है हमारा, आगे तीन रास्ते होते हैं, सबके ऊपर लाइट लगी होती है, तो आपको उसको जिधर बुलाना होगा ना, सब पे लाल लाइट है, लेकिन जिस सड़क पे आपको बुलाना होगा आपको देखना होगा उधर की लाइट ग्रीन होगी, आपको उधर जाना है। अगर उसने आपको पार्किंग में बुलाना होगा तो पार्किंग वाली सड़क की लाइट हरी हो जाएगी, आपको फिर उधर जाना पड़ेगा। अगर बीच वाली होगी तो आपको सीधा जाना होगा। अगर उसने पहले वाली जो है ग्रीन कर दी, इसका मतलब फिर आप सीधे बाहर निकल जाओ, आपको आपकी कोई चेकिंग नहीं है। तो इस तरीके से बनाए हुए होते हैं। तो भाई इस तरीके से थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है। बाकी अपना टैको का टाइम कभी ओवर मत होने तो टैको के चालान अलग हैं। ये मैंने आपको जो हमें रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो चालान आते हैं अपने एक्सपीरियंस के आधार से और अपने साथ वालों के एक्सपीरियंस के आधार से मैंने आज बनाने की कोशिश करी है। भाई ये कुछ चुटर पुटर होते हैं जो अभी तक है। इसके अलावा भी और बहुत सारे चालान होंगे, लेकिन अभी तक जो हमारे ग्रुप ने या मैंने अपने एक्सपीरियंस से जो फेस किए हैं वो यही हैं, ठीक है ना। और बस भाई यही चालान है मोटे मोटे, अभी तक तो इतनी ही जानकारी है। बहुत सारे लोग पूछ रहे थे गुरजीत भाई चालान के बारे में थोड़ा सा बताएं, तो भाई मैंने बताया। बाकी यहाँ डॉक्यूमेंट के भी चालान होते हैं आपके पास, जैसे कोई नया लड़का आया उसके पास इंडियन लाइसेंस है लेकिन वो आईडीपी बना के नहीं आया है। कई जगह पे तो इंडियन लाइसेंस चल जाता है लेकिन अब अधिकतर आईडीपी पूछते हैं उसको रोक के तुम्हारी आईडीपी कहाँ है, तो उसको चालान दे देते हैं। डेढ़ सौ यूरो का भी दे सकते हैं, दो सौ यूरो का भी चालान दे सकते हैं, ठीक है ना। जैसे ऑस्ट्रिया में रोक लिया, इटली में रोक लिया, अब पोलैंड में भी कई इंडियन लाइसेंस को देख के तो चला देते हैं, लेकिन कईयों को बोलते हैं कि भाई ये, ये, ये नहीं चलेगा यहाँ। अब जैसे हंगरी में है, हंगरी में साउथ का पता नहीं कहाँ का, कर्नाटका का कि पता नहीं किधर का, हंगरी में वो लाइसेंस चलता है, बाकी और किसी स्टेट का लाइसेंस से लाइसेंस नहीं बनाते हो, ऐसा सुनने में आया है। तो इस तरीके का हिसाब किताब है भाई, ठीक है ना। डॉक्यूमेंट का चालान अलग कटेगा, मैंने ड्राइविंग के चालान आज आपको बताए हैं। अगर आपका ड्राइविंग आपके पास कई बार वो नहीं है, क्या बोलते हैं, आईडीपी नहीं है आपके पास, तब भी आपकी कोई कोई कंट्री में चालान हो जाता है। वो डेढ़ सौ यूरो का भी हो सकता है, दो सौ यूरो का भी हो सकता है। डेढ़ सौ यूरो का बहुत का हुआ चालान। तो भाई ये कुछ जानकारी थी, उम्मीद है पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक कर दिया करो, शेयर कर दिया और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो भाई ऐसी अच्छी अच्छी जानकारी के लिए। तो भाई आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। टिल then bye bye, रब राखा।